सरकारी नीमा नुसार पटते एक 5-10 किलोमेटर की दूरी में एक उच विदाले होनी चाहिए पर हमारे छेत्र के देवगार जिलांतरकर जंगिस्पुर जहां का मैं खुद रहने वाला हूँ वहां 15 किलोमेटर की दूरी में एक भी उच विदाले नहीं आधी चाया करने के लिए मधूपुर जाना पढ़ता हैर बहुत ततीर मों का सामना करना परता है कभी-कभी बस टेन पर रुप आती है पिन आती उलोको देखना पढ़ता है कि कब अianeई गर बस लोकत उतल धुर पढना जाएंगी लगवर्ग तीन सौ आदिवासी छात्रे हैं और अड़ाई सौ अलब संख्याग वर्ग के हैं अक्टर वर्ग की सिच्छा तो ही सुलबता पुरुबग प्राप्त कर लेते हैं लेकिन माध्मिक सिच्छा जो मेट्रिक अस्तर का है इन लोग सही माइने में प्राप्त नहीं कर पाते हैं इन लोग को काफी दिक्कत होती है चोकि जग्दीश पूर के इर्दगीर पुछ भी जाले नहीं है यहां के बच्छों को मध्धुपूर जो लगवां 15 किलो मीटर दूर है वहां जाना पड़ता है बस से लटक के जाना पड़ता है उसके बाद उसमें भाड़ा लगता है अब एक दिन का भाड़ा माबाप लोग गरीबी है मैदूरी करके कितना बच्चा लोग को देंगे बच्चे साब को देने के लिए दस से पंदर रुपया तो परते दिन देना पड़ता है खर्चा के लिए अब उतना कहां से देंगे इसलिए कोई-कोई बच्ची लोग नहीं पड़ पाते हैं हाल में ही लोगोंने उच विद्दाले के मांग को लेकर के विनिट मंत्री हाजी उसंतारी के पास रखे आज हम लोग बरसों से हाई स्कूल की लडाई गरते आ रहे हैं लेकिन आज तक किसी ने हाई स्कूल के परती ध्यान नहीं दिया एक हमारे एमपी जो थे उन्होंने हाई स्कूल के नाम तो और यहां पर आपस में एक समुदाय में जगरा करवा दिया जो कि आज भी केस चल रहा है इसलिए मंद्री महदे आपसे अनुरोद है अगर आप मैं यही आसा रखूंगा कि आप किसी तरह से जरूर एक बार जटिस्पूल में हाई स्कूल कराते है मिनिट मंत्री हाजी उसिंसारी आसवासन भी दिये है पर अब देखने की बात है कि आसवासन को पूरा करते या सिर्क वादो सक्सीमित रहती है मुझे भी चिंता बनी है तो कि हमारा भी भाय इस पर आठी कच्छा में है आठी कच्छा पास करने के बाद वो आगे की पढ़ाई कर पाएगा या वो भी डॉपाउंट का सिकार हो जाएगा में मुझे सज्जक जारकन के देवगर जिला का वीडियो गारेंटिया के लिए